तो तो welder हैं आप, हैं? कौन कौन से वेल्डिंग करते हैं आप?
जी मैं आर्क आर्गन दोनों सिक्स जी पोजीशन में वेल्डिंग कर लेता हूँ।
कितना एक्सपीरियंस है आपको वेल्डिंग में?
जी साढ़े छः साल का मेरा एक्सपीरियंस है। साढ़े तीन साल इंडिया का और तीन साल मेरा सऊदी का एक्सपीरियंस है।
वहाँ सऊदी में कौन से वेल्डिंग करते थे आप?
जी मैं वहाँ शुरू में दो साल आर्गन का काम किया, आर्क आर्गन दोनों, और एक साल मैं सिर्फ आर्गन किया हूँ।
और ये टांडा में क्या करते थे आप?
जी हाँ ये जी हाँ ये टांडा में आर्गन आर्क आर्गन और आर्क वेल्डिंग का काम करता था और ये मेरा एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है जो वहाँ पे मिला था मुझे।
किस चीज़ का प्लांट था वो?
जी वहाँ पर पावर प्लांट बन रहा था एनटीपीसी का, उसी में मैं वेल्डिंग का काम करता था।
ओके ओके ओके। सेफ्टी के बारे में क्या जानते हैं आप?
काम करते समय जिन नियमों और सावधानियों का पालन किया जाता है उसे ही सेफ्टी कहते हैं। सेफ्टी तीन तरह से तीन तरह का होता है, पर्सनल सेफ्टी, मशीन सेफ्टी और जॉब सेफ्टी।
ये जॉब सेफ्टी क्या होता है?
जॉब सेफ्टी का मतलब क्या है? जो मेटल हम मार रहे हैं उसकी मेटल की पूरी जानकारी होनी चाहिए हमें। जो थिकनेस है, कितने थिकनेस का उसकी जानकारी होनी चाहिए। पोजीशन कौन सा है उस पोजीशन के बारे में हमें जानकारी होनी चाहिए। फिलर कौन सा है, इलेक्ट्रोड कौन सा है, उसकी जानकारी होनी चाहिए हमें। साथ में अर्थिंग केबल कनेक्ट होनी चाहिए और फायर एक्सटिंग्विशर साथ में होनी चाहिए।
अभी यहाँ पे कौन से वेल्डिंग का टेस्ट मारने के लिए आपको बुलाया गया है?
जी हमको तो बताया गया कि सी एस पर सिक्स जी पोजीशन में आर्गन से रूट हॉट पास और आर्क से फिलिंग कैपिंग मारनी है।
अच्छा, वेल्डिंग में स्पैटर क्या होता है जानते हैं आप?
जब हम लोग वेल्डिंग करते हैं तो उसमें छीटा छीटा की तरह छोटा छोटा पार्ट आ जाता है, उसको स्पैटर बोलते हैं। ये नहीं आना चाहिए, वेल्डिंग का डिफेक्ट है।
ये स्पैटर क्यों आ जाता है?
जी इसके कई कारण हैं। मेन कारण है करंट का ज़्यादा होना, लॉन्ग आर्क लेंथ होना।
ये लॉन्ग आर्क लेंथ क्या होता है?
जी हमारे जॉब पीस में इलेक्ट्रोड का बीच में जो गैप आता है ना, उसी को गैप की लंबाई का आर्क लेंथ कहते हैं।
कितना होना चाहिए आर्क लेंथ?
1.5 mm से 2 mm को शॉर्ट आर्क लेंथ और 2 mm से 6 mm तक का मीडियम आर्क लेंथ कहते हैं, और 6 mm से ज़्यादा अगर हो तो उसको लॉन्ग आर्क लेंथ कहते हैं।
लॉन्ग आर्क लेंथ से और क्या क्या प्रॉब्लम आता है?
जी sir, long long arc length से कई प्रॉब्लम्स आते हैं, जैसे लो पेनिट्रेशन, मेटल अंदर तक मेल्ट ना होना, जॉइंट कमज़ोर हो जाता है, स्पैटर ज़्यादा आता है,
ओके ओके वेल्डिंग में और कितने तरह का डिफेक्ट आता है, कोई जानकारी है?
प्रोसिटी होता है, ब्लू होल भी आता है, अंडर कट है, फिलर कट है, लो पेनिट्रेशन होता है, ओवरलैप होता है, स्पैटर होता है, प्रोसिटी होता है।
ये इनकम्प्लीट पेनिट्रेशन क्या होता है?
जी सर, जब हम लोग रूट मारते हैं ना तो उसमें मेटल अंदर निकलना चाहिए और एज ठीक से मेल्ट होना चाहिए। जब मेटल अंदर नहीं निकलता है और एज ठीक से मेल्ट नहीं हो पाता है, इस डिफेक्ट को इनकम्प्लीट पेनिट्रेशन कहा जाता है सर।
कितना निकलना चाहिए रूट में पेनिट्रेशन?
जी सर, डेढ़ एम एम से दो एम एम निकलना चाहिए।
5G पोजीशन कैसा होता है?
जी हाँ सर, फाइव जी पोजीशन ऐसा होता है।
तो फिर 1G पोजीशन कौन सा होता है?
जी हाँ सर, वो भी हॉरिजॉन्टल ही होता है, लेकिन वो वैसी पोजीशन में पाइप को घुमा घुमा कर, जैसे ये पाइप हो गया, हाँ, इसको घुमा घुमा कर ऐसे मारते हैं, ऐसे ऐसे करके मारते हैं, घुमा घुमा करके, घुमा करके इसको फ्लैट पोजीशन भी कहा जाता है। और फाइव जी पोजीशन पाइप वो घुमाना नहीं होता है, लेकिन इसमें घुमाना होता है, इसको फ्लैट वेल्डिंग भी बोला जाता है।
ये क्या है?
हाँ सर, ये प्रोसीजर है जो कि मैं सिवान में टेस्ट मारा था तो वहाँ से मुझे टेस्ट सर्टिफिकेट मिला है।
इस पर जो लिखा है उसका मतलब समझ रहे हैं आप?
हाँ सर, हम समझ रहे हैं।
ठीक है, इसे बताइए तो।
हाँ सर, यहाँ पे मेरा नाम लिखा हुआ है सर, पासपोर्ट नंबर भी है और टेस्ट जिस दिन मारा था उसका डेट है और कौन सा मैटर में मारा था जो कि A one zero six G R B grade है और पाइप में मैं मारा था और इसका dia six G six inch pipe eighty schedule का है। तो सिक्स जी पोजीशन में मैं वेल्डिंग मारा था जो कि अपहिल है और ऊपर से नीचे से ऊपर जाता है उसको अपहिल बोलते हैं और नीचे से ऊपर जो आता है उसको डाउन हिल बोलते हैं, वो मुझे मालूम नहीं है। और मेरा फिलर फिलर जो था वो E R seven zero S two था और two point four M M का स्ट्रेंथ पोलैरिटी जो कि माइनस में। फिलर मेटल था E seven zero one eight E साब स्ट्रेंथ पोलैरिटी माइनस में प्लस में था और फिलिंग कैपिंग किया था उससे और रिजल्ट मेरा जो कि एटी परसेंट है। ये तो मैं टेस्ट में मारता उसका ये सर्टिफिकेट है।
ये फिलर पोलेटरी माइनस में क्यों लिखा हुआ है?
अगर मेरा होल्डर मशीन में माइनस में है तो माइनस पोलैरिटी बोला जाएगा, अगर मेरा मशीन प्लस में है प्लस पोलैरिटी बोला जाएगा।
ठीक है, उधर वर्कशॉप में चलिए और अपना पीस रेडी कीजिए।
टेस्ट मारना ही पड़ेगा सर।
हाँ, टेस्ट तो मारना ही पड़ेगा।
ठीक है, मैं पीस रेडी करता हूँ।
हाँ हाँ चलिए। हाँ, मैं आऊँगा तभी वेल्डिंग स्टार्ट करना है उधर।
ठीक है सर।